हरिओम गुरु महाराज जी को आदेश। आज हम Yogavashishtha और Patanjali Yog Sutra के बारे में कुछ विस्तार से चर्चा करेंगे। इस वीडियो का तात्पर्य किसी भी व्यक्ति विशेष या ग्रंथ को ऊंचा या नीचा दिखाना या तुलनात्मक अध्ययन करना ना नहीं है, बल्कि ये बताना है कि किस प्रकार हमारे ऋषियों मनीषियों ने अपने अपने आधार पर अपने अपने लेवल पर किस तरीके से योग और हमारी भारतीय संस्कृति का जो है उत्थान किया। तो पहले हम बात करेंगे Patanjali Yog Sutra के बारे में। Patanjali Yog Sutra के बारे में इतना कहना है कि महर्षि Patanjali जो कि एक बहुत बड़े फिलोसफर दार्शनिक थे, एक बड़े संत ऋषि थे और साथ ही उन्होंने योग में अपना एक महत्वपूर्ण स्थान रखा और यौगिक विधाओं को अपने संस्कृत के सूत्रों से लगभग जो कि एक सौ छियानवे के बराबर के लगभग जो सूत्र हैं हमारे पास, उन सूत्रों को कंपाइल किया, इकट्ठा किया और साधारण भाषा में उन सूत्रों को जनमानस तक पहुंचाने का भी प्रयास किया। इसके अलावा महर्षि Patanjali के बारे में अगर ये कहा जाए कि उनका जो टाइम फ्रेम, जिस समय उन्होंने काम किया, वो लगभग दूसरी से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के पूर्व के करीब में है और साथ में उन्होंने संस्कृत के और अन्य ग्रंथ भी लिखे, जिसमें बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथ mahabhashya है, जो कि पाणिनि के जो ashtadhrae के ऊपर आधारित है। Yogasutra के अलावा उन्होंने Yog Ratnakar, padarth vigyan इत्यादि ग्रंथ भी लिखे। इसके अलावा मेडिकल साइंस में भी उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। उन्होंने विभिन्न जो रोग उनके निदान के लिए और वनस्पतियों के उपयोग के लिए एक ग्रंथ लिखा जिसे पतंजल तंत्र कहा जाता है, जिसके बारे में बहुत से लोगों को हम में से पता नहीं है। इसके बारे में भी अगर हम चाहेंगे तो आगे के वीडियो में इसको विस्तार से चर्चा करेंगे। तो इस प्रकार से देखा जाए तो ऋषि Patanjali का हमारे योग और दर्शन शास्त्र में बहुत बड़ा योगदान रहा है। उन्होंने अपने संस्कृत विधाओं से, संस्कृत के धीरे धीरे छोटे छोटे टेक्स्ट से, सूत्रों से अपने जो पुराने जो यौगिक क्रियाएं थी, जो कि जटिल क्रियाएं थी, उनको साधारण रूप से उनको कंपाइल करने का, उनको अभिव्यक्त करने का काम किया। और यही जो योग सूत्र है, आजकल के जो मॉडर्न जो साइंस है, जैसे कि यौगिक साइंस, जिसमें कि ashtang Yog, Iyengar रोग योग और ना जाने कितने ही अधिक योग सम्मिलित है, वही इन सूत्रों पर आधारित है। इन सूत्रों को लेकर के अगर हम आगे लेकर के चलें तो धीरे धीरे जो हमारा जो योग है, योग शास्त्र एक पोस्चरल यानी कि शारीरिक जो हमारी गतिविधियाँ रहती हैं, आसन, प्राणायाम या अन्य प्रकार की जो क्रियाएँ हैं, उसके ऊपर ही ज़्यादा फोकस करने लग गया। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए तो जो मॉडर्न साइंस है, मॉडर्न जो हमारा योग है, वो पतंजलि ऋषि की ही देन है। तो अगर हम इसके मुकाबले में Yogavashishtha का थोड़ा सा विवेचन करना चाहें तो Yogavashishtha तो पहले तो ये कहा जाए कि काल के बारे में निर्णय लिया जाए तो लगभग लाखों साल पहले Yogavashishtha की संरचना की गई। क्योंकि Yogavashishtha रामायण कालीन ग्रंथ है और रामायण से पहले ही महर्षि वाल्मीकि ने अपने पारब्रह्म परमात्मा की असीम कृपा या अनुकंपा से उस जो शास्त्र है उसको कंपाइल किया। तो जो Yogavashishtha है वो अधिकांशतः हमारी फिलोसफिकल और दार्शनिक मत पर आधारित है, जो कि मुक्ति और मोक्ष के लिए जो जो हमारे पास जो क्रियाएँ होनी चाहिए, जो जिस तरीके का हमको ध्यान रखना चाहिए, वो उस बारे में बहुत विस्तार से बताई गई हैं। Yogavashishtha महाभारत के बाद हमारे हिंदू शास्त्र में सबसे बड़ा ग्रंथ है। जो बड़ा जो महात्म्य है उसमें उनतीस हजार से लेकर के बत्तीस हजार के करीब श्लोक हैं, जिसका कि जिक्र हमने पहले भी कहा है। और इस प्रकार एक लघु विशिष्ट भी आता है। लघु विशिष्ट में करीब करीब पाँच से छह हजार श्लोक हैं। तो Yogavashishtha प्रमाणिक रूप से हमारे हिंदू दर्शन शास्त्र में मुक्ति मोक्ष, जो कि हमारा जो सबसे बड़ा जो एम है, जो सबसे बड़ा लक्ष्य है मानव शरीर का, उस पर आधारित है। और जैसे कि पहले जिक्र किया जा चुका है, यह प्रभु श्री रामचंद्र जी और वशिष्ठ ऋषि के संवाद इसमें ज्यादा लिए गए हैं। हालाँकि अन्य मनुष्यों के संवाद भी अनेक प्रकरणों के रूप में इसमें समाहित किए गए हैं।
तो Yogavashishtha और पतंजलि योग सूत्र ये आपस में एक दूसरे के पूरक ही हैं। तो अगर हम योग विधाओं में सही तरीके से चलना चाहते हैं तो हमको दोनों ही धाराओं को सम्मिलित कर कर अपने आध्यात्मिक मार्ग और सांसारिक जो यौगिक मार्ग है उस पर चलना चाहिए। महत्वपूर्ण ये है कि हमारे ऋषियों महर्षियों की जो शिक्षाएं हैं उनको आगे लेकर के जाना है और ताकि हमारी भारतीय संस्कृति का सही तरीके से सम्मान या मर्यादा हो सके। तो आने वाले वीडियो में हम Yogavashishtha के विभिन्न प्रकरणों को विस्तार पूर्वक देखेंगे और समझेंगे। तब तक के लिए प्रणाम।